मूधी सरकार ने देश के उभरते उध्यम्यों का हौसला बढ़ाने के लिए एक बड़ा फैसला लिया है सरकार ने उभरते उध्यम्यों को राहा देते हुई 10 करोड रुपे तक की पुंजी वाले स्टार्टप को टैक से छूट देने का फैसला लिया है इस निवेश की सीमा राशी में एंजल निवेशक से जुटाई गई राशी भी शामिल है गौतलग की देश के युबाओं को सुवरुजगार करने को प्रेवित करने के लिए बियम मुदी ने स्टार्ट अप इंडिया जैसी महत्वकांशी योजना की शुरुवात की प्रधान मंद्री नरिंद्र मुदी ने साल 2016 में जब स्टार्ट अप इंडिया को लॉंच किया था उस दौरान उन्होंने कहा था कि देश का युबा चौप क्रीटर बने और इसके लिए वे जो कुछ भी करना चाहते हैं उनके लिए पैसे माइने नहीं रखता है जाहिर हैं सुधारों से स्टार्ट अप इंडिया के जरीए नए कारवारती शुरुवात कर पाना स्टार्ट अप इंडिया को बढ़ावा देना उध्यमिता को तोच साहित करना और रोजगार स्रिजन को टेज करना सुनश्चित हो सकेगा